हलो फ्रेंड मैं हूँ इर्फान और आज के इस वीडियो में आप लोगों को पटियाला सलवार का कटिंग करना बता रहा हूँ ये बड़े अरज का पन्ना है 54, 54 का अरज है 54 का पन्ना है बड़े अरज में बड़े पन्ना में कैसे पटियाला सलवार का कटिंग करना है step by step मैं आप लोगों को बहुत ही आसान तरीके से बता रहा हूँ मेरे पास ये कपड़ा ज्यादा है तो इसमें मैं आपको cut करके बता रहा हूँ अगर आप cut करेंगे बड़े पन्ना में 54 के पन्ना में तो 2 मिटर में हो जाएगा इसका length है इसका लंबाई 38 तो जितना लंबाई है उसमें एक इंच एड़ करके मार्क लगाएंगे 7 इंच 7 इंच बेल्ट के लिए माइनस कर लेंगे इसको measurement करके देख लेता हूँ ये है 32 32 इंच इसको रखकर एक length और cutting कर लेंगे इसको रखकर एक length और cutting कर लेंगे ये उपर भी half inch सिलाई में जागा और नीचे भी half inch सिलाई में जागा तो मैं ऐसे ही आपको mark कर के दिखा रहा हूँ ये 32 इंच है तो 32 का half करेंगे तो 16 16 इंच और 1 इंच माइनस करके 15 इंच 15 इंच पे mark करेंगे मोरी 14 इंच है bottom 14 इंच 14 का half करेंगे तो 7 इंच 7 इंच और 1 इंच सिलाई के लिए margin और यहां half इंच पे mark लगाएंगे आदा इंच पे ये नीचे वाला mark state कर लेंगे सीधा कर लेंगे और ये उपर वाला mark भी सीधा कर लेंगे state कर लेंगे bottom में हमने मोरी में 7 इंच पे mark लगाए था तो यहां हम सारे 7 इंच पे mark लगाएंगे हाफिन सिलाई के लिए margin लेकर और एक इंच अंदर एक mark लगाएंगे यहां इसको state कर लेंगे हाँ कर दो कर दो कि यह यहां इस्टेचिंग होगा सिलाई होगा तो इसको रखकर इस तरह देख लेंगे यहां बेल्ट अटैच होगा तो अभी मैं बेल्ट कट करने के बाद आपको रखके दिखा दूँगा कर दो बेल्ट के लिए 7 इंच, 7 इंच और 1.5 इंच सिलाई के लिए मार्जिंग, टोटल 7.5, 7.5 इंच वेश्ट 30 इंच है, कमर 30 इंच है, 30 में 12 इंच एड़ करेंगे, तो होगा 42 इंच और इसका हाफ कर लेंगे, 21 हाफ इंच सिलाई के लिए मार्जिंग लेंगे, सारे 21 इंच, 21 इंच पर मार्क लगा कर कट कर लेंगे बेल्ट यहां स्टिचिंग होगा, सिलाई होगा, और यह जितना भी इस्ट्रा फैवरिक है, सब इसके अंदर प्लिट देना है, एक बराबर से, एक वल से, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को इसको स्टिचिंग करके दिखाऊंगा वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो लाइक कर दिखाऊंगा, और चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सस्क्राइब भी कर लिजेगा, इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आप लोगों से, नेक्स्ट वीडियो में